हलो फ्रेंट्स तो आज किस वीडियो हम सीखेंगे अब कंप्यूटर में MS Paint को यूज करके इस तरह का घर कैसे ड्रो कर सकते हैं वह भी दो में कित के अंदर तो इस वीडियो को पुरा लास तक देखिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो पहले आपको पेंट आपन करना है तो यहां पर आपको स्टार्ट में पेंट मिल जाएगा तो यहां से आपको पेंट ऑपन करना है तो पेंट में अपको यहां से यहां पर हर तरह का टूल मिल जाएगा जैसे रेक्टेंगल शेप्स लाइन कर्व और यहां पर आपको कुछ कलर मिल जाएगा तो अलग-अलग कलर और color यहाँ पे आपको pencil eraser तो हर तर अगर टूल आपको paint में मिल जाएगा तो इस तरह का घर आपको design करने के लिए पहले आपको क्या करना है यहाँ से एक line खीचना है तो line को select करना है यहाँ से line select करने के बाद यहाँ पे एक line आपको mouse से खीचना है इस तरह से पर उसके निचे और एक line खीचना है वो ठोड़ा और बड़ा size का line दोनों side से थोड़ा ज्यादा होना चाहिए फिर इस line को join करना है दोनों side से दोनों line को join करना है इसके बाद आपको रेक्टेंगल शेप लेना है इसके बाद यहां से एक रेक्टेंगल शेप लेना है ऐसे फिर और एक रेक्टेंगल शेप लेना है यह थोड़ा नीचे की तरफ आना चाहिए फिर यहां से एक और एक रेक्टेंगल शेप लेना है एक और यह को आरि इसके समान होना चाहिए उसको काद फिर से आपको लाइन लेना है यहां से लेक्ट करना है फिर यहां से स्टार्ट करके आपको इस पॉइंट दगा ना है रिशिंटू आपको इस ओपजित डि FlyingBoak में भी करना है है तो यह फ्रॉक्टर हो गया वसके बाद आपको यहां से रेक्टरिंगल augmentedơn और एसका विंडो यहां प्पे को देढ़ दियाई यहां से आपको डॉर फ्रिट्स आपको एक रेक्ट्व शेप लेना है और यहांस है बनी जीटेव दरफ देना एक। को यह को भी लाइन किषना है यहाँ से इस साइड से भी ओर एक लाइन चुक्राइब के विए खत्व फिर फाट्सा कॉर्लर हो गया उसके बाद आपको इसको फिल कर twin करना है तो कुलर करनी के लिए अपको यहां से फिल कॉलर का उप्षन मिलेगा तो यहां से पहले इसको सिलेक करना है, फिर आप कौन सा कलर करना चाहते है, उस कलर को आपको सिलेक करना है, यहां से, कलर सिलेक करने के बाद आपको यहां पर कलिक करना है, तो यह घर हो गया, तो यह पेंट में आप इस तरह से कोई भी चीज ड्रो कर सकते है, बहुत फास्ट होगर सकते हैं इस तरह का